और अपने अंतिम वर्सेस में सत्रह, इनफैक्ट उन बीस से लेकर पच्चीस में, इन पांच वर्सेस में, इन पांच पदों के अंदर, अपनी इस पत्री के अंदर, इसमें हम पढ़ते हैं किस प्रकार पाप से गल रही दुनिया में कैसे हम दृढ़ रह सकते हैं, कैसे हम मजबूत रह सकते हैं। फर्ज कीजिए आप एक ऐसी कंपनी में काम करते हैं जिस कंपनी में काम करने वालों की कोई इज्जत नहीं, जिस कंपनी में आपकी तनख्वाह रोक ली जाती है, जिस कंपनी में हर बात पे आपके पैसे काट लिए जाते हैं, आपका बॉस आपको गाली निकालता है, आपको आपके आपके घंटे दस घंटे काम करना है बट सोलह घंटे आपसे काम करवाया जाता है, जहां पर आपकी इज्जत नहीं होती, वो कंपनी भी का बिजनेस भी ठीक से नहीं चल रहा है और वहां पर आपके साथ अन्याय पे अन्याय हो रहा है। आप ऐसी कंपनी में काम करते हैं, लेकिन फिर होता क्या है कि आपको एक नई नौकरी मिल जाती है, लेकिन वो नई नौकरी ज्वाइन करने के लिए आपको इस कंपनी में दो, पुरानी वाली कंपनी में दो महीने पहले बताना होगा और आपको दो महीने लगातार उस कंपनी में जाना होगा, छुट्टी भी नहीं ले सकते। बट आपको अच्छी कंपनी में नौकरी मिल चुकी है जहां पर तनख्वाह अच्छी है, जहां पे लोग अच्छे हैं, जहां हर प्रकार के रूल्स अच्छे हैं, आपके फायदे के बारे में सोचा जाता है, जहां काम करके मजा आता है। लेकिन अभी आपके पास दो महीने हैं, दो महीने आपने इस कंपनी में काम करना है, छोड़ नहीं सकते पहले। तो आप किस प्रकार अपने आप को, अपने आप को शांत करेंगे, किस प्रकार आप अपने आप को सांत्वना देंगे? आप ये सोचकर अपने आप को सांत्वना देंगे कि दो महीने हैं, समय निकल जाएगा, उसके बाद एक अच्छी जगह पे काम करने के लिए जा रहा हूं। उसी प्रकार हम विश्वासियों को इस बात को याद रखना है मेरे प्रियो कि ये जो संसार है ये हमारे लिए एक टेम्पररी ड्वेलिंग प्लेस है, एक अस्थाई नगर है। अस्थाई, ये सदा का ऐसा नहीं रहेगा। ये दुनिया जैसी है ऐसी हमेशा के लिए नहीं रहेगी। Everything is going to change, सब कुछ बदल जाने वाला है। इनफैक्ट दूसरे पतरस में लिखा हुआ है, उसके the end of all things is near, sorry पहले पतरस में उसके चार के साथ में लिखा है the end of all things is near, सब बातों का अंत निकट है, सब कुछ बदल जाने वाला है। कितने लोगों ने इस, इस बात को पहले सुना है यीशु मसीह फिर से आने वाला है? कितने लोगों ने सुना हुआ है? कितने लोगों ने सुना है सब कुछ खत्म होने वाला है और प्रभु आने वाला है, कि सब कुछ खत्म हो जाए? कितने लोगों ने सुना है? सबने सुना है कि सब कुछ खत्म हो जाएगा? फिर आज मैं क्या नई बात बता रहा हूं? अब यहूदा की पत्री उसका पांचवा पद देखिए जरा सब लोग। मैं तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं, तुम तो जानते हो सब कुछ, पर मैं क्या कर रहा हूं, तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं। मेरे प्रियो, मसीही प्रचारक जब खड़ा होकर प्रचार करता है, वो कभी भी आपको नई नई बातें नहीं बता सकता। वो वही बताएगा जो सालों साल से वचन में कैद हैं। वो वही बताएगा जो आप पहले सुन चुके हो। कुछ नया नहीं है। There is nothing new for you.
पहले से आप सुन चुके हो अपनी संगति को। कितने लोगों ने पहले मेरे मुंह से सुना है संगति का ध्यान रखो अपनी? कितने लोगों ने सुना है मेरे मुंह से? तो फिर आज मैं स-, क्या सरमन को रिपीट कर रहा हूं? मेरा प्रचार क्या दोबारा से वो पुराना प्रचार लगा दिया मैंने यहां पे? बेसिक बातें आप जानते हो, लेकिन भूलने की प्रवृत्ति हम सब में है। आप सब जानते हो कि संगति सही होनी चाहिए। आप सब जानते हो सब कुछ खत्म होने वाला है। आप सब जानते हो कि दुनिया जैसी है वैसी नहीं रहेगी। आप सब जानते हो कि प्रभु आएगा, सब बातों को खत्म कर देगा एक शब्द के साथ। आप सब जानते हो कि परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी और सारे मुर्दे जीवित हो जाएंगे। आप सब जानते हो कि परमेश्वर जीवितों और जो मर चुके हैं जब वो जिंदा किए जाएंगे परमेश्वर उनका न्याय करेगा। You know, आप सब कुछ सुन चुके हो, लेकिन हम सब भूल जाते हैं उन बातों को जो हम पहले से जानते हैं। और क्या लिखा है? Though you already know this, तुम सब कुछ जानते हो, पर मैं तुम्हें याद दिलाना चाहता हूं। और वो उन बातों की याद दिला रहा है कि प-, कि वो लोग जिन्होंने अपने अविश्वास के कारण जो नाश हो गए। इसलिए मेरे प्रियो, आज यहां पर मैं आपको एक बात के बारे में याद दिलाना चाहता हूं जो कि प्रकाशित, सॉरी, जो इब्रानियों उसके तेरह के चौदह में लिखा है। कौन पढ़ेगा? तेरह का चौदह इब्रानियों। क्योंकि यहां हमारा कोई स्थायी नगर नहीं है, हम उस नगर की खोज में हैं जो आने वाला है। मेरे प्रियो, आप सब जानते होंगे बाइबल की, बाइबल की शुरुआत परमेश्वर ने आदम और हवा को बनाया और उन्हें कहां पे रखा? अदन की वाटिका में रखा, एक गार्डन में रखा। और बाइबल की आखिरी किताब में हम देखते हैं कि परमेश्वर एक किस चीज को हम देखते हैं? एक नए नगर को देखते हैं। मतलब ये दुनिया की शुरुआत एक वाटिका से हुई थी और एक वाटिका में खत्म हो जाएगी। परमेश्वर ने जिस प्रकार का अदन बनाया था, जिस प्रकार की परफेक्ट दुनिया परमेश्वर ने जिसका इरादा किया था, जिसका उसने निर्माण किया था, उसमें हम जी नहीं पाए, चल नहीं पाए, रह नहीं पाए, पाप किया और परमेश्वर की दुनिया को दूषित कर दिया, खराब कर दिया। और इस पाप में पड़ी हुई दुनिया को बचाने के लिए उसने अपने पुत्र को भेज दिया। और पुत्र के द्वारा अब क्या होने वाला है? पुत्र के द्वारा वो वाटिका फिर से खड़ी होने वाली है। हालेलुया। यही है दुनिया की कहानी। मनुष्य ने परमेश्वर की वाटिका को नष्ट कर दिया, लेकिन परमेश्वर ने अपने पुत्र के द्वारा, हालेलुया, उसकी मृत्यु और पुनरुत्थान के द्वारा उस वाटिका से बेहतर वाटिका उसने खड़ी कर दी। उस नगर का हम इंतजार कर रहे हैं। उस नगर में हम जिएंगे जहां बीमारी ना होगी, जहां धोखा ना होगा, जहां ऐसे लोगों जिनका विवरण हमने सुना, जहां ऐसे लोगों के लिए कोई जगह नहीं है, जहां शैतान नहीं है, जहां शैतान के दूत नहीं है, जहां झूठ नहीं है, जहां डिसेप्शन नहीं है, जहां लोगों के बीच में बैर भाव नहीं है, ऐसे नगर में प्रभु हमें लेके जा रहा है जहाँ पर सिर्फ प्रभु होगा। Hallelujah. For this world is not our home. ये संसार हमारा घर नहीं है। हम एक ऐसे नगर की कामना करते हैं जो अभी आने वाला है और सब बातों का वो न्याय करने वाला है। पर इस संसार की बात, ये वाली जो प्रेजेंट वाटिका है, प्रेजेंट जो दुनिया है, इसका एक, इसका एक, एक, इसकी एक पहचान है, वो सामने लिखा हुआ है, ये संसार परमेश्वर और धार्मिकता के विरोध में है। देखिए क्या लिखा है सत्रह और सत्रह से लेके उन्नीस तक, कोई जोर से पढ़ो। संजय, हाँ पढ़, पढ़ दीजिए।
पर हे प्रियो, तुम उन बातों का अवश्य स्मरण रखो जिन्हें हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित पहले ही से कह चुके हैं।
हाँ,
वे तुमसे कहा करते थे, अंत के दिनों में ऐसा ठट्ठा करने वाले होंगे।
अंत के दिन, ये हम अंत के दिनों में जी रहे हैं। अंत के दिनों में कैसे लोग होंगे? ठट्ठा करने वाले, मजाक करने वाले, प्रभु का डर ना मानने वाले, फिर
जो अपनी अभक्तिपूर्ण बुरी अभिलाषाओं के चलाए चलेंगे।
अपनी अभक्तिपूर्ण अशुद्ध लालसाओं के अनुसार चलेंगे। पढ़ते जाइए।
ये वे हैं जो फूट डालते हैं, हाँ। ये संसारिक और आत्मरहित हैं।
ये इस प्रकार के लोग हैं, अंत के दिनों में ऐसे लोग होंगे। अब सब लोग मेरी तरफ देखिए, ये एक छोटा सा विवरण है अंत के दिनों में कैसे लोग होंगे। अब ये एक और आप वचन सुनिए जो मैं पढ़ने वाला हूं। ये मैं दूसरा तीमुथियुस तीन एक से पांच तक पढ़ने वाला हूं। अंत के दिनों में कैसे लोग होंगे, मेरे पीछे बोलते जाइए सब लोग, ठीक है? बोलेंगे आप तैयार हैं? कैसे लोगों से ये दुनिया भरी हुई होगी? भविष्यवाणी हुई थी, दुनिया जब खत्म होने वाली होगी तो ऐसे लोगों से दुनिया भर जाएगी। फिर मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, पहले इसको ध्यान से सुनिए। याद रखो, अंतिम दिनों में हम पर बहुत बुरा समय आएगा। लोग स्वार्थी, लालची, अभिमानी, उद्दंड, परमेश्वर के निंदक, माता-पिता की अवहेलना करने वाले, निर्दय, अपवित्र, प्रेम रहित, क्षमाहीन, निंदक, असंयमी, बर्बर, जो कुछ अच्छा है उसके विरोधी, विश्वासघाती, अविवेकी, अहंकारी और परमेश्वर प्रेमी होने की अपेक्षा सुखदाय, सुखवादी हो जाएँगे। सोलह ऐसे अगुण लोगों के अंदर होंगे दुनिया के अंदर। कैसे लोगों से दुनिया भरी हुई होगी। और क्या लिखा है? वे धर्म के दिखावटी रूप का पालन तो करेंगे किंतु उसकी भीतरी शक्ति को नकार देंगे। आगे, आगे जो लाइन है बड़ी खतरनाक है, सुनेंगे आप? उनसे सदा दूर रहो। आपकी जिंदगी में एक ऐसे सेट ऑफ लोग होंगे, आपके जीवन के ऐसे वैल्यूज होने चाहिए, आपके जीवन के ऐसे मूल्य, आपके जीवन जीने का एक ऐसा ढंग तरीका होना चाहिए, ऐसे लोगों से मेरा परिवार दूर रहेगा, मुझे उनसे कोई लेन देन नहीं है। लेकिन कितनी आसानी से हम ऐसे लोगों के साथ अपना कंधा रगड़ते हैं।
कितनी आसानी से हम ऐसे लोगों के साथ उठते बैठते हैं और बहुतों का परिवार उनकी सलाहों से चलता है। मैं बहुतों का अच्छे से जानता हूं कि जो परमेश्वर का डर नहीं मानते, जो संसारिक हैं, जिनके अंदर प्रभु का आत्मा नहीं है, उनके अनुसार उनका परिवार चलता है। वो अपने फैसले उनके अनुसार जिएंगे। क्यों? क्योंकि वो बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं, झूठे दर्शन दिखा देते हैं और ये लोग उनके पीछे लग जाते हैं। सो क्वेश्चन यही है, संसार भरा पड़ा है ऐसे लोगों से, मैं इस संसार में दृढ़ कैसे रहूं? कैसे मैं इस संसार में दृढ़ रहूं? कैसे मैं इस संसार में अपने विश्वास में मजबूत बना रहूं? और बहुत ही खूबसूरती से बहुत कम शब्दों में 20 से लेके 25 तक इस पत्री में हम देखते हैं किस प्रकार हम अपने इस, इस तरह की दुनिया में हम सही चाल को जी सकते हैं। हालेलुया। इस जिस तरह की दुनिया में हम जीते हैं, इस दुनिया में सही चाल जीना उचित है, संभव है, पॉसिबल है। मत कहो कि हो नहीं सकता, हम जी सकते हैं प्रभु के लिए। <clears throat> प्रभु के लिए यदि आपको जीना है, उसके लिए सबसे पहले आपको प्रभु का दर्शन चाहिए। You need to meet with God. आपका प्रभु के साथ आमना सामना होना जरूरी है। आपका प्रभु के साथ एनकाउंटर होना बहुत जरूरी है। जब प्रभु के साथ आपका एनकाउंटर हो जाता है तो प्रभु आपके, आपके अंदर आके जीने लगता है। जब प्रभु आपके अंदर आके जीने लगता है तो प्रभु आपको पल पल पे आपके कदम को डायरेक्शन देता है, ये कर और ये मत कर, क्योंकि आपका जीवन बहुमूल्य है। जितने साल प्रभु ने आपको इस दुनिया में रखा, मेरे प्रियो, आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना है कि आप आज जिंदा हो। आज सुबह का चर्च खत्म होने के बाद मैं वहां प्रचार करके निकला, आप एक, मुझे एक फोन आया, एक आर्मी परिवार का फोन आया। उन्होंने एक बड़ी दुखमय बात बताई। 11 साल का बच्चा, दिल्ली का रहने वाला, 11 साल का बच्चा सिंगापुर इलाज के लिए गया था। एक किस्म का उसे ब्लड कैंसर, खून का कैंसर था उसे, ठीक होने के पूरे पूरे आसार थे। ब्लड कैंसर का इलाज सिंगापुर में बहुत अच्छा चल रहा था। सडनली उसको सांस लेने में दिक्कत हुई और उसने अपनी सांस तोड़ दी। तब से मेरा मन, अ, बहुत दु-, दुखी है, क्योंकि वो 11 साल का बच्चा, वो हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं, वो अपने बच्चे को क्रिश्चियन विश्वास के अनुसार वो दफनाना चाहते हैं, क्योंकि वो आर्मी बैकग्राउंड से हैं, प्रभु के बारे में सुना हुआ है। हालांकि वो लोग अविश्वासी हैं, लेकिन उनका विश्वास कहीं ना कहीं प्रभु पर है और वो चाहते हैं वो हम अपने, हमें, हमें प्रभु से, हमें यीशु मसीह से हमें आशा मिलती है। हम चाहते हैं हमारे बच्चे को क्रिश्चियन फ्यूनरल मिल जाए। क्या आप हमारे बच्चे का फ्यूनरल कर सकते हो? मैं आजकल बहुत बिजी हूँ, कल रात मैं अपने घर नहीं गया, दिल्ली में ही सो गया, बहुत बिजी था। लेकिन मन में आ रहा है कि लोग कितने दुख में हैं दुनिया में।
और 11 साल का बच्चा, जीवन खत्म हो गया। एंड लाइक प्रभु धन्यवाद तूने हमें जीवित रखा है, धन्यवाद कि आज तक हम इस धरती पर जीवित हैं, हमारी मदद कर कि जब तक तूने हमें दिन दिए हैं तब तक हम तेरे लिए जी लें। मेरे प्रियो, हम, जब तक हम जीवित हैं हमें प्रभु के लिए जीना है। पर प्रॉब्लम आपके सामने है, संसार, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। संसार परमेश्वर और धार्मिकता के विरोध में खड़ा है। इस बीच में मैं दृढ़ कैसे रहूं, और इसका उत्तर हम 20 से लेके 25 तक हम इसमें पढ़ सकते हैं। किस प्रकार इस संसार में मैं अपने विश्वास में, मैं अपनी चाल में दृढ़ रहूं, अपनी मसीही बुलाहट में मैं मजबूत बना रहूं। और उसका सबसे पहले हल वो यही देता है, उन्नति करते रहो, बढ़ते रहो, उन्नति करते रहो। किस बात में उन्नति करते रहो? 20 में इसका उल्लेख किया हुआ है, 20 पढ़ेंगे।
पर हे प्रियो, तुम अपने अति पवित्र विश्वास में घटकर पवित्र आत्मा।
बस अ-, अति पवित्र विश्वास में तुम गटकर मजबूत हो जाओ अपने अति पवित्र विश्वास में। सामने देख कर बताइए हमें किस चीज में उन्नति करनी है? जो आपने वचन सुना, किस चीज में? अति पवित्र विश्वास में उन्नति करते हो। मेरे प्रियो, बढ़ते रहो प्रभु में। हमें, हमें क्यों, हमें किस चीज में उन्नति करनी है? अपने अति पवित्र विश्वास में। थिंक अबाउट दिस। इधर देखिए, आपको अपने विश्वास में उन्नति क्यों करनी है? उस विश्वास का गुण क्या है? आपका विश्वास कैसा है? अति पवित्र, मोस्ट होली। सोच के देखो, क्या आप अपने विश्वास को अति पवित्र समझते हो? मेरा विश्वास बहुत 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 प्रेशियस है। ये अति पवित्र विश्वास है जो मुझे, जो मुझ मुर्दे के अंदर प्रभु ने डाला। प्रभु में कितना आनंद है, आपको नहीं लगता? असली आनंद ही प्रभु में। हालेलुया, हालेलुया। बट मैं क्या कहना चाहता हूं, अपने अति पवित्र विश्वास में मजबूत हो जाओ और तुम्हारा विश्वास तुम्हारी उपलब्धि, तुमने कुछ हासिल नहीं किया। देखो मेरा विश्वास, तुम मरे थे, तुम मुर्दा थे, तुम मर चुके थे। शैतान की एक हाथ निकाल के, एक हाथ शैतान को बढ़ाना था और तुम नरक में चले जाते। And you were ready for it, you were destined for it. ऐसा होना ही था, चाहे किसी भी उम्र में मौत हो जाती। हम अपने पापों के, यीशु मसीह ने कहा तुम अपने पापों में पड़े हुए हो अगर तुम विश्वास नहीं करते मुझ पर। और पापों में पड़े हुए होने का मतलब मृत्यु में पड़े हुए होना। ऑलरेडी मर चुके हैं, मर नहीं जाएँगे, मर चुके हैं। स्व-, न-, स्वर्ग नहीं जाएँगे, नरक ही है वो स्थान जिनके पाप क्षमा नहीं हुए हैं।
तुम्हारा अति पवित्र विश्वास तुम्हारे लिए परमेश्वर का सबसे बड़ा वरदान है। जानते हो, इज्जत करते हो, पहचानते हो, कितनी बड़ी बात है कि तुम आज, आज तुम मूर्ति पूजक या आदमी पूजक या भूत पूजक किसी और किसी भी चीज की पूजा नहीं करते हो, सच्चे और जीवित खुदा को जानते हो। ये छोटी बात नहीं है। यीशु का नाम आपकी जुबान पे आता है, it's not a small thing. ये खुदा का वरदान है जो तुमको मिला है। तुम्हारा विश्वास तुम्हारी उपलब्धि नहीं है, तुम्हारा विश्वास तुम्हारे दिल में परमेश्वर ने तुम्हारी आँखों को खोला। बिना पवित्र आत्मा के कोई प्रभु को, यीशु को प्रभु नहीं कह सकता। बिना पवित्र आत्मा के आप यीशु मसीह के सामने घुटने नहीं टेक सकते। आज आप इस मंदिर में बैठे हो क्योंकि प्रभु ने आपको बुलाया है। It's not a small thing. साधारण लगता है बट ये बहुत स्पेशल है। इसलिए अपने विश्वास में उन्नति करो। तुम्हारा विश्वास अति पवित्र है। आगे लिखा 21 के अंदर, keep yourselves in God's love. तुम परमेश्वर के प्रेम में अपने आप को रखो, अपने आप को परमेश्वर के प्रेम के अंदर रखो। Be in the heart of God, be filled with the love of God. परमेश्वर के प्रेम से भर जाओ। ये बात को जानो कि संसार तुम्हें प्रेम ना करे, प्रेम करे या ना करे, लेकिन परमेश्वर तुमसे प्रेम करता है। उसने कहा मैंने तुम्हें अनंत प्रेम से प्रेम किया है। अनंत प्रेम, क्या मतलब है अनंत प्रेम? कभी ना खत्म होने वाला प्रेम। ऐसे प्रेम के साथ उसने आपको प्रेम किया है। आपको सिर्फ परमेश्वर का प्रेम संतुष्ट कर सकता है, ना आपकी पत्नी का, ना आपके पति का, ना आपके दोस्तों का, ना आपके रिश्तेदारों का, ना पैसों का प्रेम आपको संतुष्ट कर सकता है। कैनॉट। क्योंकि हम बनाए ही इसलिए गए थे कि हम परमेश्वर के साथ जुड़ जाएँ। जब वो हो जाता है तो संतुष्टि और तसल्ली और शांति हमारे जीवन में आ जाती है। अपनी समस्याओं के बीचों बीच हम खड़े रह सकते हैं विश्वास के अंदर, क्योंकि प्रभु मुझसे प्रेम करता है। साफ-साफ कहता है, keep yourselves in God's love as you wait. तुम इंतजार करते हो प्रभु की दया का जो तुम्हें अनंत जीवन देगा। हम इंतजार कर रहे हैं कि प्रभु आएगा और मेरे जीवन के कष्टों से और ऐसी दुनिया से निकाल करके मुझे ले जाएगा। God give me the grace to persevere. परमेश्वर मुझे दृढ़ बने रहने के लिए मुझे साहस दे। परमेश्वर प्रतिदिन उठकर ये आपकी प्रार्थना हो। मेरे प्रियो, आपकी जीवन की आदत को बना लो कि आपको कमरा बंद करके प्रार्थना करनी है। परमेश्वर ने कहा है कमरा बंद करके प्रार्थना करो, अकेले प्रभु के साथ बातें करो। और जब आप प्रभु से बात करते हो, प्रभु आपसे बात करेगा। परमेश्वर सुनने वाला ही नहीं, वो बोलने वाला भी है। क्या तुम सुनने वाले हो? और यहीं से हमारी दूसरी बात आती, कैसे ब-, कैसे बचोगे? प्रार्थना करते रहो। देखो 20 के दो में क्या, 20 के दूसरे भाग में क्या लिखा है, पर तुम हे मेरे प्रियो अपने अति पवित्र विश्वास में बढ़ते जाओ। और क्या लिखा है?
पवित्र आत्मा में प्रार्थना करते जाओ। मेरे प्रियो, मैं आपसे आग्रह करता हूं, परमेश्वर के साथ जुड़े रहना बहुत जरूरी है। और आप कितने बड़े अनुग्रह को प्रतिदिन घाटा उठाते हो जब आप प्रार्थना नहीं करते हो। जब आप प्रार्थना नहीं करते हो, बहुत बड़ा घाटा उठाते हो, परमेश्वर के अनुग्रह का घाटा उठाते हो। इंग्लिश में बड़ा सुंदर गाना है, ओ what grace we often forfeit. कितना, कितना बड़ा अनुग्रह है जो हमारे लिए रखा हुआ है, हम उसे अपने हाथों से जाने देते हैं क्योंकि हम प्रभु के पास प्रार्थना में नहीं जाते हैं। है कि नहीं टाइम आपके पास संसार की वो सारे काम करने का? सस्ते में प्लॉट बिक रहे हैं तो वो खरीदेंगे, सस्ते में फोन बिक रहा है तो वो खरीदेंगे, सर्दियां आ रही हैं सस्ते में जैकेट खरीद, खरीदनी है तो वो खरीदने पहुंच जाएंगे। हमारे पास उन सारी चीजों के लिए टाइम है जिन चीजों को हम महत्वपूर्ण समझते हैं। हम दूर दूर घूमने जा सकते हैं, हम अपने दोस्तों के साथ लंबे लंबे, अ, गप्पे रात रात तक हम गलियों में चल फिर के घूमेंगे। We have time for everything but we don't have time for God. हर चीज के लिए हमारे पास टाइम है बट खुदा के लिए हमारे पास समय नहीं है। डोंट थिंक कि आपको सब कुछ मिल, मतलब आत्मिक आनंद ऐसे नहीं मिलता। जो प्रभु के साथ अपना कमरा बंद करके बैठता है, जो प्रभु की आवाज को सुनता है, जो अपने दर्द, दुख दर्द जो प्रभु को बताता है, वो शांति को महसूस करता है। इसलिए प्रार्थना, आत्मा में प्रार्थना करते रहो। करो प्रार्थना जब तक आपको नहीं लगता कि आसमान खुल चुका है। करो आप प्रार्थना जब तक आपने प्रभु के उस सिंहासन के दर्शन को नहीं कर लिया। करो प्रार्थना जब तक आपकी ये पत्थर जैसा दिल जो हो चुका, जब तक ये इसके अंदर खुदाई होकर, जब तक ये नम्र नहीं हो जाता, तब तक प्रार्थना करो। करो प्रार्थना तब तक जब तक आप परमेश्वर की आवाज को नहीं सुन लेते हो। करो प्रार्थना तब तक जब तक परमेश्वर का हाथ आपके सिर पर ना आ जाए। करो प्रार्थना जब तक आप उसकी आवाज को नहीं सुन लेते हो। कीप ऑन प्रेइंग. प्रार्थना इस प्र, प्रार्थना एक ऐसी चीज है जिसमें आपको परसिस्ट करना होता है। याकूब की तरह, दे मुझे आशीष वरना मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। बात कर मुझसे, छू मुझे। तूने विश्वास के दिग्गजों को छुआ, मैं विश्वास का दिग्गज नहीं बनना चाहता, बट मैं विश्वास में बने रहना चाहता हूं। परमेश्वर कहां है तेरी आवाज, कहां है तेरा हाथ? बात कर मुझसे, छू ले मुझे, भर दे मुझे। जो गिड़गिड़ाते नहीं वो परमेश्वर के आनंद से वंचित रह जाते हैं, पर जिनके अंदर उत्साह है, जिनके अंदर जोश है, लिखा है वो परमेश्वर के राज्य पर अधिकार प्राप्त करते हैं। हम में से बहुत हैं, अस्सी परसेंट लोग ऐसे हैं जो बहुत ही ढीला कमजोर जीवन जी रहे हैं, फर्क ही नहीं पड़ता, तरस आता है। और कब तक धक्के पे चलोगे, कब तक धक्के पे चलोगे, कब तक तुम्हें पीछे से पुश किया जाएगा, तुम कब दौड़ना शुरू करोगे?
अगर आपको इस, इस संसार में दृढ़ रहना है, अपने विश्वास में उन्नति करो और प्रार्थना, आत्मा में प्रार्थना करते रहो, पवित्र आत्मा में प्रार्थना करते रहो। कईयों को पता ही नहीं होता कि पवित्र आत्मा में प्रार्थना करना क्या होता है। और क्या कर सकते हैं हम? प्रेम करते रहें। 22 में क्या लिखा है? 22, इनफैक्ट 22 के अंदर प्रेम का जिक-, जिक्र है। पढ़िए, क्या कर सकते हैं, कैसे हम इस संसार में दृढ़ रह सकते हैं, पढ़िए।
जो संदेह करते हैं उन पर दया करो और औरों को आग में से झपट कर निकालो और डरते हुए अन्य लोगों पर दया करो, यहाँ तक कि शरीर द्वारा कलंकित वस्त्रों से भी घृणा करो।
इसका जो क्रक्स है, इसका जो, जो निचोड़ है, उसका अर्थ यही है, प्रेम करते रहो। कि कैसे कैसे लोगों से प्रेम करना है। इसके अंदर चार प्रकार के लोगों से प्रेम करने का विवरण है। सबसे पहले उनसे विश्वास करो, उ-, उनसे प्रेम करो जो अपने विश्वास में नए हैं। नए विश्वासियों से प्रेम करो। आज जब मैं इन दिनों में बहुत, आप सब जानते हैं हमारे परिवार में क्या हो रहा है, हम बहुत ज़्यादा बिजी हैं। आज फ़ोन आया कि, अ, प्लीज़ हमारी मदद कर दो, हमारे बच्चे का फ्यूनरल कर दीजिए। मेरे पास बिल्कुल समय नहीं है, कल बहुत बिजी हूँ, परसों मुझे दिन भर एक और शहर में जाके दिन भर मुझे वहां प्रचार करना है। I don't have time, बहुत कुछ करना है। लेकिन ये, ये नए विश्वासी हैं, इनका मेरे, मेरे फो-, इनकी चिट्ठी मेरे फोन में है, इनकी रिक्वेस्ट उनके शब्दों में मुझे इतनी दया आ रही थी, प्रभु ये लोग तुझ में आशा ढूंढ रहे हैं, ये अपने विश्वास में नए हैं या विश्वास में आने की कगार में खड़े हैं, इनको सिर्फ प्रभु शांति दे सकता है, इनका विश्वास ये है। हमें नए विश्वासियों के लिए समय निकालना है, हमें नए विश्वासियों को प्रेम करना है, हमें उनकी सहायता करनी है, हमें उनके सामने अच्छा नमूना बनना है, हमें उनकी प्रैक्टिकल बातों में हमें उनकी मदद करनी है। जो विश्वास में नए हैं उनसे प्रेम करना। दूसरा, जो विश्वास में कमजोर हैं हमें उनसे प्रेम करना है। वो विश्वास में कमजोर हैं इसलिए वो डाउट करते हैं, उन्हें, उन्हें सारी बातें नहीं पता। कमजोर हो या तो उनका विश्वास कमजोर है या उनका विश्वास कमजोर हो रहा है, हमें नहीं मालूम, लेकिन जिनका विश्वास कमजोर है उनसे प्रेम करना है। आगे, जो विश्वास से भटक चुके हैं और जो पाप में गिर गए हैं, हमें उनसे प्रेम करना है। और अंत में उनको प्रेम करना है जो विश्वास में है ही नहीं। हमें किन से प्रेम करना है? जो विश्वास में नए हैं, जो विश्वास में कमजोर हैं, जो विश्वास में पीछे हो चुके हैं, जो विश्वास में है ही नहीं। आप बोलोगे इसका मतलब सबको ही प्रेम करना है। हमें सबको प्रेम करना है। कीप लविंग। और अंत में भरोसा करते रहो। कीप ट्रस्टिंग। क्या मतलब है भरोसा? थोड़ा समझाता हूं आपको। भरोसा करते रहो मतलब जीवन में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो आपको समझ में नहीं आ रहा। आपके जीवन में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो आपको समझ में नहीं आ रहा। बहुत बार जीवन में ऐसा होता है, ये ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ?
भरोसा करने का अर्थ है मुझे सब कुछ समझ में नहीं आ रहा मेरे जीवन में क्या हो रहा है, पर मैं प्रभु पर विश्वास करता रहूँगा। मेरे जीवन में क्या हो रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा, पर चाहे मुझे समझ में ना भी आए, मैं तो भी परमेश्वर पे अपना भरोसा करता रहूँगा। परमेश्वर पर मैं अपनी आशा नहीं छोड़ूँगा। मेरे जी, मेरे प्रियो, आपके जीवन में, मेरे जीवन में बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमें समझ में नहीं आ रही। मैं अपने परिवार की बात करूँ, मुझे समझ में, मैं और सपना नहीं समझ पा रहे इस समय हमारे जीवन में परमेश्वर ने इतना भयंकर मोड़, परमेश्वर ने क्यों अनुमति दी इस बात की, हमें नहीं मालूम परमेश्वर ये मोड़ क्यों लेकर के आए हैं, पर हम ये जानते हैं हम सब कुछ नहीं समझते, बट वो सब कुछ जानता है। और वो जिस तरह हमारे जीवन में जो जो बातों में से वो हमें होकर के गुजरने के लिए अनुमति देता है, उसको सहने की ताकत और शक्ति भी वो देता है। और उसके, उसमें से जब हम निकल जाएँगे तब हमें समझ भी आ जाएगा कि परमेश्वर क्या कर रहा था। भरोसा रखते रहो उस परमेश्वर पे जो बुद्धिमान है। भरोसा करो उस परमेश्वर में जिसके हाथों में आपका भविष्य उज्जवल है, अच्छा है। हालेलुया। 24-25 में इसका विवरण है, फिर हम समाप्त करेंगे। बहुत ही ये बाइबल की इसको डॉक्सोलॉजी कहते हैं, मतलब ये परमेश्वर की महिमा के वर्णन के सबसे अद्भुत शब्द हैं जो इस पत्री में लिखे हुए हैं। परमेश्वर की महानता की विवरण के शब्द जिसमें हम आशा ढूंढ सकते हैं। देखो मेरा खुदा कितना महान है, मैं उसकी ओर देखूँगा। देखिए इसमें क्या लिखा है 24 में। तो यहूदा की पत्री 24 और 25 में लिखा है, to him who is able to keep you from stumbling, वो परमेश्वर जो तुम्हें ठोकर खाने से बचाएगा इस बुरी दुनिया में, इस पाप से भरी हुई दुनिया में, इस परमेश्वर का विरोध करने वाले लोगों से भरी हुई इस दुनिया में जो तुम्हें बचाएगा विश्वास के अंदर, वो परमेश्वर है, वो तुम्हें मजबूत रख सकता है। हालेलुया। आगे, and to present you before his glorious presence, वो परमेश्वर है जो इस दुनिया में तुमको संभाल के रखेगा और वो परमेश्वर तुम्हें इस दुनिया से निकाल लेगा एक दिन और तुम्हें अपने सिंहासन के सामने खड़ा करेगा। हालेलुया। कौन करेगा ये? परमेश्वर करेगा। वो कर सकता है। भरोसा रखो कि वो परमेश्वर इस जीवन के सफर में आपके साथ बना रहेगा और जब तक आप उसके सिंहासन के सामने खड़े ना हो जाओ, he is not going to leave you, वो आपको नहीं छोड़ेगा। लेकिन ऐसे परमेश्वर के बारे में लिखा है, to the only God our saviour, वही परमेश्वर है, वही हमारा बचाने वाला है। ऐसे परमेश्वर को महिमा मिले, पराक्रम मिले, सामर्थ मिले, सारी अथॉरिटी और गौरव जलाल उसको मिले यीशु मसीह के द्वारा सारी एजेस, सारी, सारे युगों पर और अनंत काल के लिए इस खुदा को महिमा मिलती रहे।
हालेलुया। सो कीप ट्रस्टिंग। विश्वास, अ, भरोसा रखो। समझ में नहीं आता जीवन में क्या चल रहा है, पर भरोसा रखो कि परमेश्वर इस गल रही दुनिया में आपको संभाल के रखेगा। ये काम उसने यीशु के द्वारा पूरा किया और ये काम आज के समय में वो पवित्र आत्मा के द्वारा पूरा कर रहा है, और जो भला काम उसने तुम्हारे अंदर शुरू किया, यीशु के दिन तक वो उसे पूरा करेगा। आप परमेश्वर के लिए बहुमूल्य हैं। परमेश्वर आपको कभी ना छोड़ेगा, कभी ना त्यागेगा। लेट्स खत्म करते हैं। ये जो संसार है, ये पाप से गल रही दुनिया के अंदर, जहां हर तरह के लोग हैं, उसके अंदर मैं दृढ़ कैसे रहूं? इस संसार की प्रॉब्लम है, इस संसार की प्रॉब्लम यही है कि वो परमेश्वर और धार्मिकता और सत्य, हर वो चीज जो परमेश्वर, परमेश्वर से मेल खाती है, ऐसी चीजों के विरोध में ये दुनिया खड़ी है। मैं कैसे दृढ़ रहूं, मैं कैसे मजबूत रहूं अपने विश्वास के अंदर, अपनी मसीही, अपनी मसीही चाल में, अपनी मसीही जिंदगी में मैं कैसे खड़ा रहूं? मेरे प्रियो, there is a, there is a lot of work to do. बहुत जिम्मेदारी है जो आपको निभानी है। और सबसे पहले हम क्या, हमें क्या करना है? हमें उन्नति करते रहना है, अपने विश्वास में उन्नति करते रहना है। दूसरा, हमें प्रार्थना करते रहना है। तीसरा, हमें प्रेम करते रहना है। और चौथा, हमें भरोसा करते रहना है। आप इन चारों चीज़ों को करते रहेंगे, प्रभु की मदद से आप अपनी मसीही दौड़ को ज़रूर पूरा करेंगे। आइए हम सब अपनी आंखें बंद करें।